हाय एवरीवन, आज हम kadhai paneer बनाने जा रहे हैं। इसकी रेसिपी मैंने खुद यूट्यूब से सीखी है और आज मैं अपना वर्जन ट्राई करूँगी अपने दोस्तों के लिए। सो चलिए बनाते हैं kadhai paneer.
तो चलिए इंग्रेडिएंट्स जान लें। सूखे मसालों में दो चम्मच साबुत धनिया, चार से पाँच सूखी लाल मिर्च, तेज़पत्ता, तीन से चार लौंग, चार से पाँच काली मिर्च। ग्रेवी के लिए एक बड़ा प्याज, एक बड़ा टमाटर, दो साबुत हरी मिर्च, चार से पाँच गार्लिक क्लोव्स, एक इंच अदरक, चार से पाँच काजू, 200 ग्राम paneer, एक मीडियम साइज़ प्याज और आधा कैप्सिकम। एक छोटी कढ़ाई में साबुत धनिया और लाल मिर्च डालकर इसे दो से तीन तीन मिनट तक भून लें और मिक्सी में दरदरा पीस लें। अब एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल, उसमें एक चम्मच जीरा और बड़ा कटा हुआ प्याज, अदरक, लहसुन के दाने, हरी मिर्च, बड़ा कटा हुआ टमाटर और कैशू नट डाल लें। इनको हमें हल्का टेंडर होने तक पकाना है। इसमें हम कोई मसाले नहीं डालेंगे। अब ये टमाटर गल चुके हैं, इसे हम गैस को ऑफ़ करके करीबन 10 से 15 मिनट ठंडा कर लेंगे और फिर मिक्सी में पीस लेंगे। अब उसी कढ़ाई में हम paneer को हल्का फ्राई कर लेंगे करीबन दो से तीन मिनट। अब उसी कढ़ाई को इस्तेमाल करते हुए दो चम्मच तेल में एक चम्मच जीरा, दो लौंग, तेज़ पत्ते और तीन से चार काली मिर्च और हमने जो सब्ज़ियाँ काटी थी वो भी डाल लें।
अब इन सब्जियों को बाहर निकालें दो से तीन मिनट में और उस तेल में एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर। इसे डाल के हल्की आंच में जल्दी से पकाते हुए इसमें हम टमाटर, प्याज और कैश्यू नट की जो ग्रेवी हमने तैयार की थी वो डाल लेंगे। अब जो हमने सूखा मसाला बनाया था धनिया और लाल मिर्च का, उसमें से दो चम्मच आप इस मसाले में डाल दें और एक कटोरी पानी। करीबन दो से तीन मिनट ढक के रखें। दो से तीन मिनट ढक के रखने के बाद इसमें नमक डाल दें और जो हमारा फ्राइड paneer और सब्जियां हैं इसे भी हम ग्रेवी में डाल देंगे। अब इसे ढक्कन लगाकर हम करीबन तीन से चार मिनट तक पकने देंगे। तीन से चार मिनट के बाद हमारी ग्रेवी कुछ इस तरह से नज़र आएगी। इसमें हम दो चम्मच गरम घी या मेल्टेड बटर भी डाल सकते हैं और आधी चम्मच कसूरी मेथी क्रश करके डाल दें। इसे ढककर दो मिनट और पकाएं और हमारी kadhai paneer तैयार है।